हलो दोस्तों अंस्ट टेक्निकल जॉब सेंटर योटूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों मैं हूँ प्रभाकर निशाद यानि की निशाद सर और आज मैं अपने योटूब चैनल पर एक गवर्मेंट जॉब निव नोटिफिकेशन अपडेट लेके आप लोगों के सामने हूँ तो दोस्तों ये जो जॉब है ये जो नोटिफिकेशन आया हुआ है वो एक गवर्मेंट जॉब अपडेट की है अगर आप लोग आई टी आई कर चुके हैं डिपलोमा कर चुके हैं और आप लोग एक गवर्मेंट जॉब की तलास में हैं तो आप लोग के लिए ये बहुत कि बड़ा मौका है दोस्तों आप लोग इस वेकेंसी को इस रिक्वायर्मेंट को फार्म अपलाई करके जो भी प्रोसेस होगा अभी मैं आगे बताऊंगा कि इनका सेलेक्षन प्रोसेस क्या है क्या क्वालिफिकेशन रखा है इन्होंने सारा कुछ ब्योड़न दोस्तों मैं इस वेडियो में बताने वाला हूं तो आप लोग इस वेकेंसी के माध्यम से अपना सेलेक्षन गौर्मेंट जॉब ले सकते हैं ठीक है तो चलिए दोस्तों आज मैं इस नोटिफिकेशन अपडेट पे जो भी डेटेल से वो सब बताता हूं यह जो रिक्वायर्मेंट आई एक गौर्मेंट आप इंडिया इंटर्प्राइजेस अंडर दर मिनिस्ट्री आप डिफेंस यानि कि यह जो बी इल कंपनी है दोस्तों भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिंटेड यह भारत सरकार रच्छा मंत्राले के अंतरगत अगर आप लोग भारत सरकार रच्छा मंत्राले क बहुत ही शटीक तरीके से एकदम आसान भासा में पूरी जानकारी समझाने वाला हूं में ठीक है तो चलिए दोस्तों बिना देर की हम आप लोगों को सारा कुछ बियोड़न पताते हैं बएल यानि कि भारत Иलेक्टोनिक्स लिम्टल की तरह से इन्होंने पताया दोस्तों आप बहले देखिए भारत इलेक्टोनिक्स लिमटल यह यह नुवरत्ना कंपनी मसंहां के इन्डिया प्राइमेर, प्रोफेसनल इलेक्टोनिक्स कंपनी bliver मद써नी irs двух इन इअश्वनडा या पर्मानेंट बेसिस यानी कि इन्होंने जो bacancy निकाली है वो पर्मानेंट होने वाली है तो अगर आप लोग पर्मानेंट जौप की गॉर्मेंट जौप की तलास में हैं तो आप लोग इस फार्म को apply जरूर कर येगा ठीक है चली दोस्तो मैं पोश्टकी कि बात करता हूँ सबसे पहले इन्होंने जो बताया है वह एंजिनरींग असिस्टेन ट्रेनिंग यानि की इ ए टी इंजिनरींग असिस्टेन ट्रेनिंग इसके लिए जो क्वालिफिकेशन इन्होंने मांगा है वो है दोस्तों three year diploma in engineering from a recognized इंसिट्यूट ठीक है डेसिप्लिन ट्रेट की बात करें तो इलेक्ट्रोनिक्स और कम्विनिकेशन से जो भी कंडिडेट्स डिप्लोमा पास आउट है इन ब्रांच से वो इस फार्म को अपलाई इएटी की पोश्ट के लिए कर सकते हैं नंबर आप पोश्ट की बात करें तो टोटल पोश्ट 12 है जिसमें जनरल के लिए 6 पोश्ट EWS के लिए 1 OBC के लिए 2 SC के लिए 2 ST के लिए 1 बात करें दोस्तों सेलरी की तो ग्रेड केरियर पैद पेश्केल 7 यानि आपका जो पेश्केल रहेगा दोस्तों ग्रेड रहेगा वो रहेगा डबलू जी 7 CP 6 Pay Scale RS 24,500 रुपए से लेकर 90,000 रुपए तक आपको पेमेंट इस कंपनी में इस जॉब के लिए मिलने वाली है तो बहुत ही बड़ी वेकेंसी है दोस्तों बहुत ही अच्छा मौका है आप लोग अगर डिप्लोमा इलेक्ट्रानिक्स या फिर कम्यूनिकेशन ब्रांज से पास आउट हैं तो आप लोग इस पोस्ट के लिए अपना फार्म अपलाई कर सकते हैं ठीक है आगे बताते हैं दोस्तों हम टेकनीसीन सी जिसके लिए की जो क्वालिफिकेशन रखा है वो है ITI तो मैं इस इक इनिडेट्स के लिए भी यह बहुत ही बड़ा मौका है आप लोग टेकनीसीन सी की पोस्ट के लिए इस वेकेंसी में अपना फार्म अपलाई कर सकते हैं अगर आप लोग ऐलेजिबल हैं तो चलिए दोस्तों मैं बताता हूं टेकनीसीन सी के लिए क्या-क्या क्या के बाद होता है दोस्तों वह आपके पास अगर कंप्लीटली है तो आप लोग इस फार्म को अप्लाई कर सकते हैं अधर और यानि की अत्वा अगर यह सब नहीं है तो आपके पास SSLC प्लस थ्री एयर्स नेशनल अपेंटिसिप सर्टिफिकेट कोर्स यानि कि अगर आपके पा इस फार्म को अप्लाई इस पोस्ट के लिए कर सकते हैं ठीक है इस पोस्ट के लिए मिलने वाली है भारत इलेक्ट्रोनिक्स लिम्टेड में ठीक है चलिए दोस्तों हम तीसरी पोस्ट की बात करते हैं तो जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है इसके लिए जो क्वालीफिकेशन मांगा है उन्होंने वह है विकॉम या फिर ती और विय्म ठीक दोस्तों ट्री एंश कोर्स आनि कि इसके लिए जो क्वालिपिकेशन मांगा उन्होंने वह है बिकॉम या फिर BBM three years course प्रामे रिकोनाईज इंसिटूट या फिर इनुवर्सिटी ठीक है इसके लिए जो ब्रांच है इन्होंने बताया वो बिकॉम या फिर BBM तीन पोस्ट है टोटल और आपको जो सैलरी रहेगी वो रहेगी एक कई सजार पांसुर रुपए से लेकर 82,000 रुपए तक ठीक है तो दोस्तों यह थी पूरी जानकारी पोस्ट वाइज मैंने बताया दिये कि आपको कितनी पोस्ट थे और किस किस पोस्ट के लिए क्या क्या क्वालिफिकेशन रखा गया इन्होंने सारा कुछ बिरोन पता दिया हूं आगे मैं बने रहीगा और भी ब कार्म को अपलाई करने के लिए एलेजबल हैं ठीक है पोस्ट की बात करें तो एज लिमिट की बात करते हैं एटी के लिए अठाई साल टेक्निसिंसी के लिए अठाई साल जूनियर असिस्टेंट के लिए अठाई साल यानि कि तीनों पोस्ट के लिए जो एज लिमिट रख SC, ST के लिए 5 साल और PWD के लिए 10 साल यह छूट government rule है दोस्तों यह आपको age realization में upper age limit में मिलता है छूट ठीक है आगे बढ़ते हैं दोस्तों education qualification की बात करें तो इन्होंने बताया है आपका जो EAT के लिए जो post है इसके लिए जो minimum percentage marks होने चाहिए जो आपके qualification में वो है general और OBC और EWS के लिए 60% SC, ST और PWD के लिए 50 post technician C के लिए general EWS, OBC के लिए 60 post और SC, ST, PWD के लिए 50 post ठीक है तो 50% अंकों से अगर आप लोग SC, ST, PWD वाले candidates ITI pass out है तो भी आप farm apply कर सकते हैं और अगर आप लोग general EWS और OBC में आते हैं तो आपको पास ITI में कम से कम जो minimum marks होने चाहिए हो 60% से कम नहीं होने चाहिए ठीक है junior assistant के लिए भी same marks हैं दोस्तों general EWS, OBC के लिए 60% मार्क और SC, ST, PWD के लिए 50% मार्क होने चाहिए अब बात करते हैं दोस्तों experience की तो कोई experience मस्ट नहीं किया है इन्होंने आप लोग बदैर experience के इस farm को apply कर सकते हैं तो दोस्तों आगे बढ़ते हैं method आप selection की बात करें तो the candidate meeting the criteria will be provisionally shortlist for the selection process the eligible candidates will be required to appear for return test for 150 marks considering of ठीक है यानि कि आपका 150 number के जो है return test exam होगा और अगर आपको उसमें जो part 1 होगा वो होगा general awareness का यानि कि 50 mark का होगा general awareness जिसमें आपको आएगी compressive of general mental ability and attitude to logical reasoning analytical compression ability basis numeracy data interpretation skill and general knowledge part 2 में आपको आएगा दोस्तों technical trade attitude जिसका जो total marks होंगे हो 100 marks होंगे और इसमें आपको technical से आपको trade से जो question है वो आएगे तो यह बहुत ही बड़ा chance है दोस्तों अगर आपका ट्रेड है चाहे आप diploma है या फिर b.tech है या फिर ITI है अगर आप लोगं का technical जो है ट्रेड है वो मजबूत है तो आप लोग टेकनिकल से ही अपना जो return exam है वो qualify कर सकते है ठीक है कटेगरी की बात करें दोस्तों तो आपको जो exam को qualify करने के लिए general और OBC और EWS को लिए 35 प्रस्यत marks part 1 और part 2 में लाना पड़ेगा ठीक है SC ST को PWD को 30 प्रस्यत mark लाने होंगे part 1 और part 2 को मिला कर ठीक है तो दोस्तों यह थी पूरी criteria जो मैंने बता दिया आपको qualification और return test में exam के लिए कितना प्रस्यत mark लाने होंगे आपको वो समय ने बता दिया है आगे बताता हूं दोस्तों इस फार्म को apply करने के लिए आपको जाना होगा BEL की main website पर यानि की www.bel.gov.in पर जाएंगे carrier पर जाना है आपको वहां से यह link मिलेगा वहां से इस फार्म को apply आप आप लोग eligible हैं और भारत electronics limited company में job करने के लिए इच्छुक हैं जो कि भारत सरकार अच्छा मंत्राले के अंतर्ग है तो आप लोग इस फार्म को apply कर सकते हैं ठीक है तो और कुछ जो भी details है दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं और पताता हूं अगर कोई इसी important चीज़े होंगी तो the last date for applying online 11.07.2024 यानि कि आप लोगों को इस फार्म को apply करने के लिए जो last date है दोस्तों वो है 11.07.2024 यानि आप लोगों को 11.07.2024 से पहले इस फार्म को apply करना पड़ेगा अगर आप लोग permanent job की तलास में है गौर्मेंट जौब की तलास में है तो ठीक है तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी भारत electrical limited company की तरफ से जो requirement निकल के आई थी मैंने उसकी पूरी जानकारी आप लोगों को बहुत ही detail से बता दिये अगर आप लोग भारत electronics limited company में job करना चाहते हैं तो आप लोगों को इस फार्म को apply करना होगा और उसके बाद return exam होगा दोस्तों इसमें और return exam में आपको qualify करना ही पड़ेगा ठीक है तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी आप लोग comment करके जरूर बताईए मिलते हैं next videos में next campus placement notification update या government job update लेके तब तक के लिए दोस्तों thank you धन्यवाद जैहिन दोस्तों